Hello friends, welcome back to my channel. मैं सरिता और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ऐसे 10 इंडोर प्लांट्स जिन्हें आप इंडोर रख कर अपने घर को सजा सकते हैं। आज मैं बताऊंगी इन 10 प्लांट्स के लाइट, सॉइल एंड वाटर के बारे में पूरी जानकारी आपको दूंगी। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि प्लांट चाहे कोई भी हो, इंडोर हो या आउटडोर हो, उसको सनलाइट की ज़रूरत पड़ती है। इंडोर होते हैं तो उनको शेडी एरिया पसंद होता है, पर उनको भी थोड़ी धूप की ज़रूरत होती ही है। फर्स्ट प्लांट है हमारा snake plant. Snake plant are easy to maintain, low maintenance वाला प्लांट है, कोई खर्चा आपका नहीं कराता। एक बार जब आप इसको घर पर ले आते हैं तो इसकी सॉइल चेंज करने के लिए भी आ, कम से कम तीन चार महीने के छः महीने अप्रॉक्स आप देख सकते हैं इसकी सॉइल भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें ज़्यादा पानी देने की भी ज़रूरत नहीं होती है। और आप जब इसको एक बार अपने घर पर ले आते हैं तो आप इससे कई सारे प्लांट्स भी बना सकते हैं। इवन इसकी लीव्स जो है आप पानी में डालकर भी ग्रो कर सकते हैं। तो बात कर लेते हैं इसको लाइट की कैसे ज़रूरत पड़ती है। लाइट, इसको ब्राइट लाइट, सनी लाइट चाहिए, थोड़ा धूप दिखाने की सभी पौधों को मैंने आपको पहले भी बताया कि सभी पौधों को थोड़ा सा लाइट की ज़रूरत ज़रूर होती है। और सॉइल की बात करें तो ये ड्राई सॉइल में भी सर्वाइव करता है और पुअर सॉइल में भी, पुअर सॉइल कंडीशन भी इसके लिए काफ़ी अच्छी है और पानी की भी इसको ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। दूसरा प्लांट है हमारा Peace lily. Peace lily बहुत ही सुंदर और प्यारा प्लांट है। जैसे कि इसका नाम है पीस, तो लोग इसको शांति का प्रतीक मानते हुए भी अपने घर पर रखते हैं और बाकी ये आपके घर की खूबसूरती को तो बढ़ाता ही है। ये कई डिफरेंट वैरायटीज़ में आपको मिल जाएगा, डिफरेंट कलर्स के फ्लावर्स में भी आपको मिल जाएगा। बात करते हैं इसमें सनलाइट की कैसे ज़रूरत पड़ती है, तो ये शेडी एरिया में बहुत बेस्ट रहता है, पर इसको बहुत ही कम सनलाइट की ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा सनलाइट दिखाने की इसको ज़रूरत नहीं है। और इसमें पानी की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। जब आपकी सॉइल ड्राई हो जाए तो इसमें पानी आप दे सकते हैं, रेगुलर वाटर की ज़रूरत नहीं है इसमें। तीसरा प्लांट है हमारा एलोवेरा प्लांट। तो इसके गुणों के बारे में कौन नहीं जानता। इसके गुण, एलोवेरा के गुणों के ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है, वो आई बटन में आपको मिल जाएगी, तो आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं एलोवेरा के गुणों के बारे में। तो बात करते हैं एलोवेरा को हम अपने ब्यूटी प्रोडक्ट, मेडिसिन्स, हेयर के जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसमें, ब्यूटी प्रोडक्ट्स, स्किन जो प्रोडक्ट्स होते हैं सभी में हम इस्तेमाल करते हैं। तो बहुत ही गुणकारी है एलोवेरा। तो बात कर लेते हैं, ये भी एक Low Maintenance plant है। तो बात करें इसको सन की कितनी ज़रूरत है, तो इसको ब्राइट सन की ज़रूरत है, ज़्यादा धूप में ये ख़राब हो जाता है। और बात करते हैं इसके सॉइल की, तो सॉइल इसमें सैंडी सॉइल भी चल जाएगी और इसको अधिक पानी की भी ज़रूरत नहीं होती है।
नंबर फोर्थ है Lucky bamboo. जैसा कि इसका नाम है लकी, तो लोग इसको लकी होने के लिए भी अपने घर पर रखते हैं। ये एक शुभ प्लांट माना जाता है। आप देखेंगे कि कई शॉपकीपर्स भी इसको अपने शॉप पर रखते हैं। तो अब बात करते हैं इसको सनलाइट कैसी चाहिए, इसका सॉइल कैसा होना चाहिए और इसका वाटर कैसा होना चाहिए। सबसे इम्पॉर्टेंट बात की ये आपको डिफरेंट वैरायटीज में मिलता है। इसके हाइट के अकॉर्डिंग इसके प्राइस होते हैं, जितनी हाइट होगी उतना ही इसका प्राइस होगा। तो बात करते हैं सनलाइट इसको कैसे चाहिए, लाइट इतनी से इसको कैसे चाहिए। ये डायरेक्ट सनलाइट में ग्रो नहीं होता। अगर आप इसको धूप, थोड़ा सा धूप दिखाने की, बहुत ही कम धूप दिखाने की ज़रूरत होती है, तो इसको विंडो में लाइट जो मॉर्निंग की बहुत ही लाइट वाली सन रेज आपकी विंडो में आती है, तो वो आप इसे दिखा सकते हैं। और सॉइल बात करें, अगर पॉट में लगाए तो रिच पॉट सॉइल चाहिए इसको, और अगर पानी में रख रहे हैं तो दो वीक में एक बार चेंज कर सकते हैं। फिफ्थ प्लांट है हमारा फ्रेंच प्लांट। फ्रेंच प्लांट एक ब्यूटीफुल प्लांट है। आप इसको हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं और अपने घर को बहुत ही सुंदर दिखा सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके लाइट, सॉइल एंड वाटर की। तो ये आपको भी डिफरेंट वैरायटी से मिल जाएगा। इसको लो लाइट की ज़रूरत है और वाटर की बात करें तो जब इसका सॉइल सूख जाए तभी इसको आप वाटर दें, ज़्यादा वाटरिंग की भी ज़रूरत नहीं है। और सॉइल भी इसकी रिच सॉइल होनी चाहिए। प्लांट नंबर सिक्स है हमारा चाइनीज़ एवरग्रीन प्लांट। बहुत ही सुंदर इंडोर प्लांट है। आप इसको भी इंडोर रख सकते हैं और आपकी अपने घर की खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं। तो ये भी आपको डिफरेंट वैरायटीज़ में मिल जाएगा। तो हम बात कर लेते हैं इसके लाइट, सॉइल एंड वाटर की। तो लाइट में ये लो मीडियम लाइट इसको चाहिए। और सॉइल की बात कर लेते हैं तो सॉइल इसके अंदर सॉइल की बात करते हैं तो सॉइल इसकी हमेशा मॉइस्ट रहनी चाहिए, need to be every time moist होने चाहिए और टाइम पर इसको फर्टिलाइज़र दे, देते रहना चाहिए ताकि इसकी ग्रीन्स हमेशा ग्रीन रहे। नेक्स्ट प्लांट है हमारा अरेका पाम। अरेका पाम भी डिफरेंट वैरायटीज़ में आपको मिल जाएगा। बात करते हैं इसके लाइट, सॉइल एंड वाटर की। तो इसको सनलाइट बहुत ज़रूरी चाहिए। हल्की जो सुबह जो हल्की धूप आती है, दो एक घंटे की धूप आप इसे ज़रूर दिखाएं, नहीं तो ये ख़राब बहुत जल्दी होता है इंडोर प्लांट अगर आप इसको धूप नहीं दिखाएंगे तो। सॉइल इसको रिच सॉइल की ज़रूरत पड़ती है और टाइम टाइम पर इसको फर्टिलाइज़र भी देते रहना पड़ता है, चाहे आप होममेड फर्टिलाइज़र दें या जैसा भी आप चाहें वैसा आप दे सकते हैं। और वाटर इसके अंदर बहुत ही कम पानी की ज़रूरत पड़ती है। मैं भी इसको पर्सनली यूज़ कर रही हूँ, तो मैं इसको तीन से चार दिन में एक बारी पानी देती हूँ। और पानी देने का तरीका जो है, एक बारी आप जब पानी दे रहे हैं तो फुल इसका पॉट फुल कर दें और जब तक इसका जितना इसको चाहिएगा उतना ये यूज़ कर लेगा, बाकी इसके जो नीचे होल होता है उससे निकल जाएगा। तो यही सही तरीका है पाम ट्री को पानी देने का। और इसको तीन चार दिन के बाद आप फिर से पानी दे सकते हैं। धूप ज़रूर दिखाएं इस।
नेक्स्ट है हमारा spider plant. Spider plant hanging basket में भी बहुत अच्छा लगता है और ये भी आपको डिफरेंट वैरायटीज़ में मिल जाएगा। बात करते हैं लाइट, सॉइल एंड वाटर की, तो इसको लेस लाइट की ज़रूरत चाहिए और इजी टू केयर प्लांट है। और सॉइल की बात करें तो रिच सॉइल इसको चाहिए एंड वाटर की बात करें तो गर्मियों में ज़्यादा पानी लेता है सर्दियों के अकॉर्डिंग और बहुत ही सुंदर प्लांट है। हैंगिंग बास्केट में बहुत ही सुंदर लगता है ये प्लांट। नेक्स्ट प्लांट है हमारा croton plant. Croton plant different variety और डिफरेंट कलर्स में आपको मिल जाएगा और ये इंडोर बहुत ही सुंदर लगता है डेकोरेशन के लिए भी और आपके घर की खूबसूरती को बढ़ाता है। बात करें इसके लाइट, सॉइल एंड वाटर की, तो लाइट इसको ब्राइट लाइट, इसको सनलाइट मैंने बताया कि आपको ज़रूर दिखाना है हर प्लांट्स को। और सॉइल इसको रिच सॉइल चाहिए इसको ग्रो करने के लिए। इसके जो लीव्स के जो कलर होते हैं उसको मेंटेन रखने के लिए आप इसको टाइम पर फर्टिलाइज़र देते रहें और इसकी ट्रिमिंग भी साथ-साथ करते रहें। और बात करें वाटर की, तो जब इसमें इसका सॉइल जो आपको ड्राई लगे तभी इसमें आप वाटर दें और वाटरिंग की ज़रूरत इसको नहीं है। लास्ट प्लांट है हमारा Jade plant. तो Jade plant एक क्यूटेस्ट प्लांट के रूप में निकल कर आता है। तो इस Jade plant से आप बोनसाई प्लांट में भी इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। और ये एक Low Maintenance plant होता है, ना तो इसकी बार बार सॉइल चेंज करने की ज़रूरत पड़ती, ना इसमें कोई फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत पड़ती, ना आपको रिपॉटिंग ज़रूरत करने की ज़रूरत पड़ती, बहुत ही और ना ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत पड़ती है। बहुत ही Low Maintenance plant है ये।